English vocabulary को इम्प्रूव करने के लिए कई बार हम words को गलत तरीकों से पढ़ते हैं, ना तो हमें वो words याद हो पाते और vocabulary में भी हमारा इंटरेस्ट कम हो जाता है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे English vocabulary को किस तरीके से इंप्रूव करें, words को याद करने का सही तरीका क्या हो सकता है, जिससे उस वर्ड को हम आगे भी सेंटेंसेस में यूज कर पाएँ और एग्जाम्स में आने वाले क्वेश्चंस को भी सोल्व कर पाएँ। तो सबसे पहले सवाल खड़ा होता है कि वाई टू इम्प्रूव vocabulary. सबकी vocabulary को इम्प्रूव करने के अलग-अलग कारण होते हैं, जैसे बेटर अंडरस्टैंडिंग। कई लोग चाहते हैं कि वो कोई भी बुक पढ़े, न्यूज़पेपर पढ़े तो उसको अच्छे से समझ पाएँ, कोई भी वीडियो देखे तो उसमें बोली गई हर चीज़ को वो अच्छे से समझ पाएँ और अपनी रियल लाइफ में यूज़ कर पाएँ। इसके अलावा बहुत लोग Competitive Exams की तैयारी करते हैं जिसके अंदर कई सारे vocabulary के क्वेश्चंस आते हैं, वो भी हम सोल्व करना चाहते हैं। और हमारा थर्ड रीजन रहता है vocabulary को इम्प्रूव करने का, इफेक्टिव स्पीकिंग एंड राइटिंग। हम चाहते हैं कि हम अच्छा लिखें और अच्छा बोलें। तो चाहे आप किसी भी रीजन से English vocabulary को इम्प्रूव करना चाहते हैं, आपको सेम ही मेथड फॉलो करना है, उसकी हम बात करने वाले हैं आगे। तो हमारा अगला क्वेश्चन होता है कि what to learn, कि हम क्या सीखें क्या पढ़ें। तो English vocabulary मतलब words, हमें words को इस तरीके से पढ़ना है, इस तरीके से सीखना है जिससे हम हर तरीके से उनको यूज़ कर पाएँ। इसके अलावा उस पर्टिकुलर words के सिनोनम्स एंटोनम्स हमें पता हो, इडियम्स एंड फ्रेजेस कुछ हमें पता हो, और कुछ पर्टिकुलर वन words के बारे में भी हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा फ्रेजल वर्ब्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट किस वर्ड को, किस इडियम को हमें किस जगह पर और किस तरीके से यूज करना है, क्योंकि ये चीज़ हमें रियल लाइफ में तो मदद करती है, साथ ही साथ Competitive Exams के लिए भी बहुत यूजफुल है। Fill in the blanks and cloze test के क्वेश्चंस आपके यहीं से सोल्व होते हैं। अब हम देखते हैं वोकैब को लर्न करने के लिए क्या गलतियां करते हैं। तो फर्स्ट गलती जो सभी लोग करते हैं, डिक्शनरी को ए टू जेड याद करने की कोशिश करते हैं, जिससे बहुत मोनोटोनस हो जाता है, बहुत बोरिंग हो जाता है और कुछ ही दिनों में हमारा मोटिवेशन खत्म हो जाता है और उसको हम बंद कर देते हैं, जिससे ना तो उस पर्टिकुलर वर्ड को हम आगे यूज कर पाते हैं, ना एग्जाम्स में आने वाले क्वेश्चन सोल्व होते हैं। तो कभी भी इस तरीके से कोशिश नहीं करना है। और एक और गलती जो बहुत लोग करते हैं, एक वर्ड के साथ उसके आठ दस सिनोनम्स और आठ दस एंटोनम्स को एक साथ याद करने लगते हैं, जिससे ना तो वो वर्ड याद होता है ना उसके सिनोनम्स और एंटोनम्स याद होते हैं। तो ये मेथड जो होता है रिवीजन के लिए अच्छा होता है, लेकिन स्टार्टिंग में vocabulary बिल्ड करने के लिए बहुत अच्छा नहीं होता है। इसके अलावा लास्ट पॉइंट जो है, रिवीजन और यूज ना करना। किसी भी वर्ड को जब हमने एक बार पढ़ लिया तो उसका टाइम टू टाइम रिवीजन और यूज होना चाहिए, तभी वो वर्ड हमें ज़्यादा टाइम तक याद रहेगा। तो इन तीनों गलतियों को हम करते हैं, वो हमें नहीं करना है। तो चलिए अब हम राइट मेथड्स की बात करते हैं कि किस तरीके से आप वोकैब को इंप्रूव कर सकते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, pick usable words in day to day life. कोई भी आप एक बुक उठा सकते हैं, उस बुक में खूब सारे words होंगे, कुछ सिनोनम्स होंगे, कुछ एंटोनम्स, कुछ वन words और कुछ इडियम्स। आपको उन सभी में से कुछ words पिक करने जिनको आप अपनी लाइफ में यूज कर सकते हैं, और टेन ऐसे words आपको उठाने और उस बुक के अंदर आपको मार्क कर देना है कि इन वर्ड को हमने अलग से उठा लिया और उनको अलग से नोटबुक में हम नोट कर सकते हैं। तो आपको नंबर के अकॉर्डिंग नहीं चलना कि हमें वन टू टेन याद करना है, ना ही आपको टॉपिक के अकॉर्डिंग चलना है कि पहले हम सिनोनम्स करेंगे, पहले हम एंटोनम्स करेंगे।
आपको पूरी vocabulary में से 10 इंपॉर्टेंट words उठाने हैं और उनका मीनिंग लिखना है अलग से नोटबुक के अंदर। नेक्स्ट डे फिर आप वही रिपीट करेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप प्रीवियस टेन words का भी रिवीजन करते जाएंगे। इस तरीके से धीरे धीरे रिवीजन और नए words आपकी वोकेब में जुड़ते जाएंगे और धीरे धीरे वो words आपको हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। फिर हम ऐसा कर सकते हैं कि वन मंथ में एक बार रिवीजन कर सकते हैं कंप्लीट vocabulary का। दूसरा पॉइंट हमारा यही है कि ये मिक्स्ड अप्रोच हमें फॉलो करना है। मतलब जो टेन words हम नोट करेंगे उसमें हो सकता है कुछ वर्ड मीनिंग्स हो, कुछ वन words हो, इसके अलावा कुछ इडियम्स भी हो सकते हैं, कुछ फ्रेजल वर्ब भी हो सकते हैं, जिससे क्या रहेगा, आपके लिए बोरिंग नहीं रहेगा, आपको डेली कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा और आपका इंटरेस्ट बना रहेगा English vocabulary के अंदर। ये चीज़ आपको डेली फॉलो करना है। और लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि यूज ऑफ वर्ड। जो वर्ड आप लिखेंगे या तो उसका सेंटेंस आपको किसी बुक में ही दिया होगा, तो सेंटेंस को आपको पढ़ना है कि किस सेंटेंस में किस सेंस के अंदर उस वर्ड का यूज हुआ है। अगर उसका सेंटेंस नहीं है तो आप गूगल पर सर्च करेंगे उस वर्ड को, उसके बाद देखेंगे इस वर्ड को हम किस तरीके से यूज कर सकते हैं, इसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो सकता है। धीरे धीरे आपको ऑटोमेटिक कई चीज़ें अपने आप आने लगेगी जैसे पार्ट ऑफ स्पीच। तो चलिए अब हम एग्जाम्पल के साथ देखते हैं कि किस तरीके से वर्ड को याद करना है। जैसे आपके पास वर्ड आया फर्टिव, फर्टिव का मीनिंग क्या होता है? तो सबसे पहले तो आपको बुक के अंदर लिखा होगा छिपा हुआ, जो क्या हो सीक्रेट हो, छिपा हुआ, उसको हम फर्टिव बोलते हैं। इसके साथ ही आपको एक और चीज़ करनी है, फर्टिव के सिनोनम्स और एंटोनम्स आपको नोट नहीं करने, आपको सिर्फ फर्टिव का वो मीनिंग english में नोट करना है जो आपको पहले से पता है। जैसे सीक्रेट हमें पहले से पता है, छिपा हुआ को हम सीक्रेट बोल सकते हैं। इतना आपको नोटबुक में नोट करना है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है कि उसका सेंटेंस में यूज किस तरीके से होता है वो हमें जरूर देखना है। या तो बुक में ही दिया होगा, बुक में नहीं है तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं। जैसे सेंटेंस है we met at a furtive location, ये हम एक गुप्त स्थान पर या गुप्त लोकेशन पर मिले। तो फर्टिव का मतलब हो गया यहाँ से सीक्रेट, छिपा हुआ। अब क्वेश्चन ये होता है कि सिनोनम्स एंटोनम्स को हम किस तरीके से करें। तो सिनोनम्स और एंटोनम्स को अलग से करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से हम खूब सारे words जब लर्न कर लेंगे तो आपके पास खूब सारे words का एक भंडार होगा, उसी में से सिनोनम्स एंटोनम्स के क्वेश्चंस आते हैं, तो उनको अलग से करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सिनोनम्स एंटोनम्स की एक्सरसाइज हम सिर्फ रिवीजन के लिए कर सकते हैं। आपको सिर्फ ये कोशिश करना है कि वन बाय वन हम खूब सारे words को अपने इस भंडार में शामिल करें। तो अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।